Hello friends, Radhe Radhe. mypacificwall में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, होली आने वाली है और होली पर बिड़कले की माला बनाई जाती है। गाय के गोबर से बिड़कले बनाए जाते हैं और फिर उनकी माला बनाकर होली का पूजन किया जाता है। होली के लिए जो हम बिड़कले की माला बनाते हैं उसमें हम बहुत सारे खिलौने भी बनाते हैं। ऐसा माना जाता है कि ये जैसे बेटी को दहेज दिया जाता है उस तरह से हम बहुत सारी चीजें होली माता को अर्पण करते हैं, इन्हीं का हमें पूजन करना होता है। तो क्या-क्या चीजें हम बनाते हैं और ये चीजें हम कैसे बनाते हैं, ये संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। होली के बिड़कले बनाने के लिए हम गाय का गोबर ले लेंगे। तो आप, आपके आसपास कहीं गाय है तो आप वहां से गोबर ले आए, नहीं तो आप गौशाला से मंगवा सकते हैं। इसके बाद देखिए, आप फर्श पर भी बना सकते हैं ये बिड़कले, या इस तरह की कोई भी प्लास्टिक सीट ले लें, उस पर आप ये बिड़कले बना सकते हैं। मैंने प्लास्टिक सीट इसलिए ली है क्योंकि अगर बारिश वारिश आए तो आसानी से बिड़कले हम अंदर कर सके, अंदर बाहर, क्योंकि इस मौसम में बारिश होती है ना तो अंदर बाहर भी करने पड़ जाते हैं, इसलिए मैंने प्लास्टिक की सीट ले ली है। तो देखिए, गोबर से इस तरह से सबसे पहले हम होलिका माता बनाएंगे जिनका हमें पूजन करना है। तो हम यहाँ पर एक शेप दे देंगे माता की। यहाँ पर देखिए ऊपर फेस बना दिया है, साइड में दोनों हाथ बना दिए हैं मैंने, और नीचे मैं इनके पैर बना दूंगी। इस तरह से हमें एक शेप दे देनी है। जरूरी नहीं है कि आपको प्रॉपर होलिका माता बनानी है, बस आपको ये लगना चाहिए कि हाँ ये माता है और हमें इनका पूजन करना है। तो इस तरह से देखिए बहुत आसानी से हम ये शेप दे देंगे और बीच में हमें छेद कर देना है, क्योंकि माला बनाई जाती है तो जो भी चीज आप बनाएंगे उसमें बीच में हमें होल जरूर करना है, यानी कि बीच में हमें छेद जरूर कर देना है ताकि हम इसको रस्सी में पिरोकर इसकी माला बना सके। तो इस तरह से हम होलिका माता बना देंगे। अब देखिए खील ली है मैंने और खील से मैं इनकी आंखें बना दूंगी, साथ ही मैं इनका मुंह बना दूंगी ताकि भोग वगैरह लगा सके हम। मतलब हमें प्रॉपर पता होना चाहिए कि ये होलिका माता है और इनको यहाँ पर तिलक करना है, यहाँ पर भोग लगाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर खील लगा दी है। आप चाहे तो आप सीख से ऐसे आंखें और मुंह बना सकते हैं। इस तरह से हम होलिका माता बना देंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैं बनाऊंगी सूरज। तो जब भी हिंदू धर्म में पूजन किया जाता है ना तो चांद सूरज का बहुत महत्व होता है। तो देखिए ऐसे गोल गोल हम चक्री सी बना देंगे सूरज बनाने के लिए। और देखिए फागुन के शुक्ल पक्ष में ढाल बिड़कले बनाए जाते हैं, यानी कि अमावस्या के बाद हम ढाल बिड़कले बनाते हैं। और हमें ध्यान रखना है कि ग्यारस तक हम अपने सारे ढाल बिड़कले बना लें। ग्यारस के बाद हमें ढाल बिड़कले नहीं बनाने हैं। जो होली से पहले ग्यारस आती है ना, तब तक हमें अपने ढाल बिड़कले बना लेने होते हैं। और देखिए सूरज बनाने के बाद अब मैं इस तरह से आधा चांद बना दूंगी। इसके बाद हम देखिए पीढ़ा बनाएंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत सारे खिलौने बनाए जाते हैं, जिनमें से मैं आपको कुछ खिलौने बना के दिखा दूंगी। पांच या ग्यारह चीजें आप जरूर बना लें। तो देखिए इस तरह से आप गोल भी पीढ़ा बना सकते हैं या चकोर बना सकते हैं, और उसके ऊपर आप चार पाए लगा दें, यानी कि चार जो स्टैंड होते हैं ये लगा दें ताकि उनको रखा जा सके। और बीच में हम इसके होल कर देंगे तो ये हमारा पीढ़ा बन जाएगा। इसी तरह से अब हम कंघा बना लेंगे। तो मैं आपको कंघा बना के दिखा देती हूँ। आप बहुत आसानी से कंघा इस तरह से बना सकते हैं।
फ्रेंड्स, आप होली पर पांच माला बना सकते हैं, सात माला बना सकते हैं। देखिए, हमें होली के लिए माला बनानी होती है और बासोड़े के लिए भी हमें माला बनानी होती है। तो पहले तो वैसे मान्यता तो ये होती थी कि घर में जितने सदस्य होते हैं उतनी माला बनती थी, लेकिन अगर आप उतनी माला नहीं भी बना सकते हैं तो जितने आपके घर में बच्चे हैं आप उतनी माला जरूर बना लीजिए और एक या दो माला आप बासोड़े के लिए भी बना लीजिए। इसके बाद देखिए हम पान बनाएंगे। तो पान अगर कोई है तो आप ऐसे हाथ रख दें और उसके अंदर इस तरह से गोबर फिल कर लें, नहीं है तो आप जैसे मैंने आपको बना के दिया खाया है ऐसे अकेले भी बना सकते हैं, बस हमें एक शेप देनी होती है। तो यहाँ पर देखिए हमने पान बना लिया है। इसके बाद हम नारियल बनाएंगे। तो नारियल बनाने के लिए मैंने यहाँ पर दो दिए लिए हैं। दिए लेकर इसमें हम कंकर रख देंगे, आप चाहे तो आप सुपारी भी रख सकते हैं। और इस तरह से बजा के देखिए, ये बहुत अच्छा बजेगा। इसके बाद देखिए हम इसको गोबर से कवर कर देंगे। तो इस तरह से देखिए एक साइड से मैंने कवर कर दिया है, इसी तरह से हम दूसरी साइड से भी इसको कवर कर देंगे। और इसमें हमें होल नहीं करना है, यानी कि छेद नहीं करना है इसमें, क्योंकि इसको रखकर पूजन किया जाता है, इसको माला में नहीं रखा जाता है। तो देखिए नारियल बन जाएगा ये। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखिए सिलबट्टा बनाएंगे। सिलबट्टे का भी बहुत महत्व होता है हमारी रसोई में। तो अब तो मिक्सी वगैरह यूज करने लग गए लोग, पहले तो सिलबट्टे से ही चटनी पीसते थे। तो सिलबट्टा जरूर बनाया जाता है। तो देखिए इस तरह से हमने बट्टा सिल बना लिया है। उसके बाद हम बट्टा बना लेंगे। तो देखिए ये हमारा बट्टा बन गया। गोल गोल बनाकर बस आप छेद कर दें, वो हमारा बट्टा बन जाएगा। तो इस तरह से सिलबट्टा बन गया है हमारा। इसके बाद कुकड़ी बनाएंगे। पहले के लोग जो चरखा काटते थे ना, तो उसके लिए इस तरह की कुकड़ी बनाते थे। तो देखिए इस तरह से शेप बनाकर हम बीच में होल कर देंगे तो ये हमारी कुकड़ी बन जाएगी। अब देखिए अब हम यहाँ पर बनाएंगे चक्की। तो गोल हम ऐसे बना के उसमें इस तरह का हैंडल लगा देंगे जिससे घुमाते हैं और ये चक्की बन जाएगी। इसके साथ ही हम चूल्हा बना लेंगे। तो देखिए इस तरह से हम चकोर बनाएंगे, उसके तीन साइड से हम इस तरह से किनारी बना देंगे। आप चाहे तो अलग से भी आप लगा सकते हैं या आप इस तरह से किनारी बना सकते हैं और बीच में होल कर देंगे। तो ये हमारा चूल्हा बन गया है। और देखिए इसके बाद हम बनाएंगे बिड़कले। देखिए माला में सबसे ज्यादा bidkale डाले जाते हैं, तो bidkale हमें ज्यादा मात्रा में बनाने होते हैं। तो इस तरह से आप गोबर ले लें और उसमें देखिए दोनों तरफ आप ऐसे गोल गोल बना के दोनों तरफ छेद कर लें ताकि आप रस्सी को इसके आर पार आराम से डाल सके। तो इस तरह से हमारे bidkale बन जाएंगे। मैं आपको एक बार फिर बना के दिखा देती हूँ। हम इस तरह से हाथ में गोबर लेंगे, इसको थोड़ा सा गोल करेंगे हम इस तरह से और दोनों तरफ से हम इसमें होल कर देंगे, यानी कि छेद कर देंगे। इस तरह से हम bidkale बना लेंगे। फ्रेंड्स, जब भी हम होली की माला बनाते हैं ना, तो हमें bidkale ज्यादा इसलिए चाहिए होते हैं क्योंकि चक्री या ढाल जो होती है या खिलौने होते हैं वो तो एक एक डाले जाते हैं। एक माला में एक चक्री डाली जाएगी और दोनों तरफ हमें bidkale डालने होते हैं। तो आप ग्यारह bidkale डाल सकते हैं एक माला में, या आप इक्कीस bidkale डाल सकते हैं। और देखिए bidkale बनाने का दूसरा तरीका है, आप थोड़ा सा गोबर इस तरह से लेके और इस तरह से थोड़ा सा उसे फैला लें और बीच में उसके होल कर दें।
यानी बीच में छेद कर दे, थोड़ा बड़ा छेद करें, इस तरह बिड़कले बन जाएंगे। उसके बाद देखिए ढाल बनाने के लिए हमें क्या करना है, रोटी की तरह हमें फैला लेना है गोबर को गोल गोल, और थोड़ा बड़ा बनाना है हमें ये। और जो ढाल होती है ना ये बड़ी बनती है, बिड़कले छोटे छोटे बनते हैं। तो देखिए इस तरह से गोल बनाकर और उसके चारों तरफ हम इस तरह से किनारी बना देंगे, यानी कि हमें डिजाइन डालना होता है इसे। कुछ लोग इसको ढाल बोलते हैं, कुछ लोग इसको चक्री भी बोलते हैं, क्योंकि चक्री की तरह ये बनाई जाती हैं। और देखिए बीच में भी हम इस तरह से इसको चक्री की तरह बना देंगे, यानी कि गोल गोल सा डिजाइन डाल देंगे। बहुत तरह के डिजाइन डाले जाते हैं, आप अलग अलग तरह के डिजाइन डाल सकते हैं। और इसमें भी हमें बीच में छेद करना होता है। तो देखिए जब भी आप माला बनाएंगे तो उसमें एक तो ये ढाल डाली जाएगी और दोनों तरफ बिड़कले और खिलौने डाले जाते हैं। तो जितनी ढाल होती है उतनी माला बनती है। अब देखिए एक डिजाइन मैंने आपको बना के दिखा दिया है, मैं दूसरा भी आपको बना के दिखा देती हूँ। तो आप अलग अलग तरह से ढाल बना सकते हैं। अगर आप पांच माला बना रहे हैं तो पांच ढाल बना लीजिए, सात बना रहे हैं तो सात ढाल बना लीजिए। और जैसा कि मैंने आपको बताया बिड़कले आपको ज्यादा बनाने होते हैं। देखिए सारी चीजें बनाने के बाद आखिरी में हम ढाल बनाते हैं। जब ढाल बना लेते हैं ना तो उसके बाद हमें बिड़कले या कोई भी चीज नहीं बनानी होती है। सबसे अंत में हम लोग ढाल बनाते हैं। देखिए वैसे तो ढाल बिड़कले की ये माला आपको बाजार से भी मिल जाएगी, आजकल ऑनलाइन भी मिल जाती हैं, लेकिन अपने हाथों से जब हम पूजा के लिए चीजें बनाते हैं ना तो उसका महत्व ही अलग होता है, हमारी आस्था उसमें ज्यादा होती है। तो अगर आप ज्यादा ना भी बना सकें तो कम से कम दो माला आप जरूर बना लीजिए, एक होली पूजन के लिए और एक बासोड़े के पूजन के लिए। फ्रेंड्स होली के बिड़कले बनाने का बहुत ही आसान तरीका आज की वीडियो में मैंने आपको बताया है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और अगर ये वीडियो आपके लिए यूजफुल हो तो वीडियो को लाइक करना, अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करें, हो सकता है कि ये उनके लिए यूजफुल हो। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फ्रेंड्स अगर आपको भजन सुनना अच्छा लगता है और आप फागुन के भजन सुनना चाहते हैं तो Saroj Jhajjar नाम के चैनल पर एक बार जरूर विजिट करें। मेरी मम्मी का चैनल है, वो वहां पर भजन सुनाती हैं। अगर आपको उनके भजन पसंद आते हैं तो उनके चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। उनके चैनल का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी और इस वीडियो की एंड स्क्रीन पर भी मैं आपको उनकी वीडियो का लिंक दे दूंगी ताकि आप उनके चैनल तक पहुंच सकें। मेरी वीडियोस को पसंद करने के लिए और मेरा साथ देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।